हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का DREAM MISSION पर। मैं विकास कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम पूर्वी भारत के एक महत्वपूर्ण राज्य नागालैंड से संबंधित जो है महत्वपूर्ण त्योहारों को इंक्लूड कर रहे हैं, क्योंकि हर एक एग्जाम्स में, चाहे वो ssc के एग्जाम्स हो या फिर रेलवे के एग्जाम्स हो, सभी में जो है सो आपको त्योहारों से प्रश्न देखने को मिलेंगे और आप आसानी से इन प्रश्नों को कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं। नागालैंड जो है ना, नागालैंड को लैंड ऑफ फेस्टिवल भी बोला जाता है। देखिए यहाँ पर नागालैंड को लैंड ऑफ फेस्टिवल यानी त्योहारों का भूमि बोला जाता है, क्योंकि इतने ज़्यादा यहाँ पर त्यौहार है, महत्वपूर्ण त्यौहार, और जनजातियाँ की संख्या भी यहाँ पर अधिक है। देखिए यहाँ पर टोटल सोलह जनजातियाँ जो है सो नागालैंड में है, और इन जनजातियों द्वारा जानते ही हैं आप बहुत सारे महत्वपूर्ण त्यौहार मनाए जाते हैं और एग्जाम में डायरेक्टली प्रश्न बनते हैं। जो प्रश्न बने हैं उनको हम बताएंगे कौन-कौन से प्रश्न जो है सो बने हैं। चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं जो है त्योहारों की सूची से। तो पहला नंबर पर है देखिए यहाँ पर ओलेंग फेस्टिवल। ओलेंग फेस्टिवल जो है बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, एग्जाम्स में आया नहीं है, हंड्रेड परसेंट जो है सो आपको इम्पोर्टेंट है, ये हंड्रेड परसेंट आएगा आपको, देख लीजिएगा आप। बसंत ऋतु का आगमन जो है इसमें होता है ओलंग फेस्टिवल में, और इसे कटाई त्यौहार भी कहते हैं। ये कोन्याक जनजाति द्वारा मनाया जाता है अप्रैल के पहले सप्ताह में। ये हम आपको डिटेल्स इसलिए दे रहे हैं क्योंकि प्रश्न इस प्रकार से बनते हैं कि कोन्याक जनजाति द्वारा नागालैंड में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, तो ओलंग फेस्टिवल। इस तरह के प्रश्न बनते हैं। आगे बढ़ते हैं हम ओलंग के बाद मीमकुट। मीमकुट मोस्ट इम्पोर्टेंट इसलिए है दोस्तों क्योंकि एक बार पूछा भी गया है। देखिए एम टी एस दो हज़ार बीस में जो है सीधा सीधी पूछा गया था कि मीमकुट त्यौहार जो है किस राज्य में मनाया जाता है, तो ये नागालैंड में। नागालैंड में कौन सा? पेरेन जिला। पेरेन जिला इसलिए बताएं क्योंकि वहाँ पर लिखा भी हुआ था कि पेरेन जिला में कौन सा त्यौहार जो है सो मनाया जाता है, कुकी जनजाति द्वारा। कुकी जनजाति द्वारा जो है मीमकुट त्यौहार मनाया जाता है। ये एक कटाई संबंधित त्यौहार है। दिसंबर महीने में एक राक्षस है जिसको कि थील्हा नाम है, उनको समर्पित है। यहाँ पर देखिए उन्हीं के जो है सो समर्पित रहता है, उनको भगाने के लिए। आगे बढ़ते हैं, मीमकुट के बाद अगला त्यौहार है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, अनेकों बार हर एक एग्जाम्स में आपको जो है सो पूछा गया। इस बार रेलवे में भी ये प्रश्न जो है सो पूछा गया, hornbillfestival सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नागालैंड का। नागालैंड का ये सबसे प्रसिद्ध त्यौहार है। सी एच एस एल दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया, इस बार रेलवे में भी पूछा गया, उसको हमने इंक्लूड नहीं कर पाया। तो हॉर्नबिल त्यौहार को जो है दोस्तों फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल यानी त्योहारों का त्यौहार भी कहा जाता है। ये प्रश्न जो है सो इम्पोर्टेंट है कि किस त्यौहार को, नागालैंड के किस त्यौहार को त्योहारों का त्यौहार कहा जाता है, तो hornbillfestival एक से दस दिसंबर के बीच में जो है सो मनाया जाता है। इसको जो इस त्यौहार को जो है नागालैंड के राष्ट्रीय, राष्ट्रीय पक्षी जो यहाँ पर देखिए हॉर्नबिल आपके तस्वीर में है, इसके नाम पर जो है ये उत्सव मनाया जाता है। कहाँ पर? तो किस्मा विलेज कोहिमा, यानी नागालैंड की राजधानी कोहिमा है, वहाँ पर एक गांव है किस्मा, वहीं पर मनाया जाता है। देखिए यहाँ पर इस प्रकार से जो है आपका hornbillfestival मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं हॉर्नबिल के बाद दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट ये प्रश्न जो है सो सीधा सीधी आपका पूछा गया है। आप जो है सो हम ऐसे ही नहीं इंक्लूड कर रहे हैं, इन प्रश्न को जो है पूछा गया है इसलिए हम इनको इंक्लूड कर रहे हैं। से सेक्रेनी फेस्टिवल, सेक्रेनी फेस्टिवल जो है सी एच एस एल में सीधा सीधी पूछा गया था। अंगामी जनजाति द्वारा जो है वो नागालैंड में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो ट्रिप से भी यहाँ पर प्रश्न पूछ रहे हैं, क्योंकि आजकल के जो है ssc के और रेलवे के सारे शिफ्ट जो है सो हार्ड हो चुके हैं, तो प्रश्न इसी प्रकार से बनेंगे। ये दस दिन लंबा त्यौहार है, इसमें जो है हंटिंग यानी शिकार उकार करते हैं और अपने प्यार का इजहार भी करते हैं इस त्यौहार में, फरवरी और मार्च के महीने में। इस त्यौहार के एक और नाम है फौसानी। फौसानी करके जो है इस त्यौहार को और बोला जाता है, यानी हम दोनों को इंक्लूड कर दिए ताकि आपको परेशानी ना हो। आगे बढ़ते हैं सेंक्रेनी के बाद न्यू खेलम। देखिए यहाँ पर न्यू खेलम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको पहले नंबर पर बताए थे ओलंग और ये न्यू खेलम मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इंपॉर्टेंट पूरा पूरी इंपॉर्टेंट है। तो जुलाई में इस त्यौहार को जो है खेल की तरह मनाते हैं, इसमें गेम होता है। इस त्यौहार में न्यू खेलम में गेम होता है जिसमें कि लॉन्ग जंप, हाई जंप, ठीक है, शिकार करना, खाना बनाना, इन सभी का कंपटीशन होता है एक्चुअली में। ये चांग जनजाति द्वारा जो है सो देखिए यहाँ पर जंपिंग, कुकिंग इस तरह चीज़ जो है सो न्यू खेलम में किया जाता है। आगे बढ़ते हैं न्यू खेलम के बाद सुरकेनी, ये सीधा सीधी प्रश्न पूछा गया है दोस्तों। सुरकेनी, सुरकेनी जो है सो एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है, जनवरी में चकसे जनजाति द्वारा जो है सो मन-, मनाया जाता है सुरकेनी फेस्टिवल। सेंक्रेनी और सुरकेनी दोनों में आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, दोनों जो है सो सेम टाइप में है, आप इसे आसानी से रिलेट करके याद कर सकते हैं। इन सभी को जो है सो ट्रिक के माध्यम से आप याद नहीं कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं और माफ़ कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर जो है सो आपका ये सेशन समाप्त होता है। अगले पार्ट में जो है सो हम इसका पूरा करवा देंगे और इससे बाहर जो है सो नागालैंड में आपको प्रश्न देखने को नहीं मिलेंगे। तो DREAM MISSION से जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हम इसी तरह से आप लोग को जो है सो, अ, टॉपिक देते रहेंगे आप और मेहनत करते रहेंगे। धन्यवाद।